Hello everyone, good morning and welcome back to my new blog. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, सुखी होंगे, स्वस्थ होंगे। और स्वस्थ रहना भी चाहिए भाई, है ना, क्योंकि हमें हमारे ऊपर काफ़ी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। तो सबसे पहले अपनी हेल्थ का बहुत ज़्यादा अच्छे से ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जब हम ठीक होंगे ना तभी हमारे जो इतने हमसे जुड़े हुए हैं हमारे फैमिली मेम्बर वो भी ठीक रहेंगे, है ना। क्योंकि एक लेडीज़ ही होती है जो घर के सारे फैमिली मेम्बर्स का बहुत अच्छे से ध्यान रखती है। और बस आज है सैटरडे मॉर्निंग, तो बच्चे तो अभी सो रखे हैं। और थोड़ा ये होता है सैटरडे मॉर्निंग में उतनी जल्दी नहीं उठती हूँ छुट्टी वाले दिन, जैसे और दिन तो ऐसा रहता है कि बस एकदम उठना पड़ता है जल्दी से, क्योंकि भाई सबको टाइम पर जो है काम पूरे करके देने होते हैं। और कभी कभी इच्छा करती है ना कि हम भी बेफिक्री से उठें, बेफिक्र होके थोड़ा सा अपने लिए जिए, मतलब लगता है ना, लेकिन ऐसा नहीं होता। <laughs> बेफिक्री और लापरवाही वो तो सब हम पहले ही छोड़ आते हैं। <laughs> कहते हैं ना छोड़ आए हम वो गलियां, तो हम बेफिक्री लापरवाही ये सारी चीज़ों को छोड़ देते हैं। तो चलिए आप स्टार्ट करती हूँ मॉर्निंग के काम। के कवर वगैरह मैंने धो दिए थे क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया था, इन्हें झाड़ू लगा दी है, अभी पोछा नहीं लगाया है। और पहले मैंने कहा कपड़े डाल दो छत में, और ये कपड़े धोए थे रात को, अब इन्हें डालती हूँ फटाफट से। तो वैसे भी ना आते पानी में ना अच्छे से धुल जाते हैं, क्योंकि जब खुला पानी हो ना तो अच्छे से साफ हो जाते हैं। तो डाल दिए थे सारे कपड़े और हवा काफ़ी चल रही, तो इसलिए मैंने क्या किया, थोड़ी थोड़ी चिमटियों का इंतजाम करके इसके ऊपर एक के ऊपर एक ऐसे करके लगा दिया, ताकि कपड़े जो हैं वो उड़े नहीं। गर्मी भी है बट हवा चल रही, लगता कहीं बारिश हो रही होगी। यहाँ तो नहीं आएगी क्योंकि यहाँ बारिश को आने में बहुत शर्म आती है। और पता है इन स्टेयर्स पे ऊपर नीचे चढ़ना उतरना तो मेरी दिन भर में बहुत बड़ी एक्सरसाइज हो जाती है, क्योंकि दिन में पता नहीं कितनी बार मैं छत में ऊपर नीचे जाती हूँ। तो अच्छा है, इससे मेरी एक्सरसाइज होती है and exercise good for health. और फटाफट से सब्जी बनाती हूँ क्योंकि अभी सब्जी नहीं बनाई है। और अब बनाऊंगी तोरी। <laughs> कई बार तो बच्चों के पापा जी भी कहते हैं यार ये तोरी मत बनाया कर अब ज़्यादा। <laughs> मैंने कहा और क्या बनाई जाए बताओ सब्जियों में, अब आप भी नखरे करने लग गए हो तो कम से कम आपके बच्चे बहुत नखरे करते हैं, प्लीज़ आप मत करो। तो वो तो वो नहीं करते वैसे इतने नखरे, जो बना के देती हूँ बहुत अच्छे से प्यार से खा लेते हैं। ड्रामा तो बस बच्चे करते हैं, क्योंकि ड्रामा करने का हक सिर्फ लगता है बच्चों को ही मिला हुआ है। तेल हो रहा है गरम और इसमें डालूंगी मैं अपना पहले उत्तराखंडी जखिया। तो जखिया तो मैं ज़रूर डालती हूँ, तो ये हमारे उत्तराखंड में मिलता है, ये बहुत अच्छा होता है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और अब ये है तोरी, बस बेसिक मसाले इसमें डाल दिए थे। और ये जखिया है छोटे छोटे, सरसों जैसा, सरसों जैसे होती है ना हमारे यहाँ पर, तो सरसों तो बड़ी होती है, जखिया के जो दाने होते हैं बहुत छोटे होते हैं और उत्तराखंड में मिलता है ये, फेमस है वहाँ का। तो बन गई है सब्जी, थोड़ी बनाती हूँ क्योंकि बच्चों ने तो खानी नहीं है, तो फिर फ़ायदा क्या है।
उतना ही बनाओ ना जितना खाना है, क्योंकि खाना जो है वो वेस्ट नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे आटा भी गूंद के रख दिया था। और अपना ये मिनी डस्टबिन आजकल बहुत काम आ रहा है। और इधर ईशान आ गया अपनी ड्यूटी पे, पापा जी को बाय करना है ना।
बाय पापा जी।
अब लगाना है पोछा। पोछे के पानी में कभी कभी इस तरीके से नमक डाल देना चाहिए, इससे क्या होता है कीटाणु भी नहीं आते और अच्छा होता है। हो गया है नहाना धोना, अब जरा जल चढ़ा दिया जाए। और हो गई है पूजा पाठ भी अपनी, तो मेन काम ये भी होता है अपना मॉर्निंग का। और मॉर्निंग में ना मेरे सारे काम जो होते हैं इसी तरीके से फुल स्पीड से चलते हैं, क्योंकि फटाफट फटाफट मुझे लगता है एक के बाद एक के बाद एक काम है। और यही रहता है कि जल्दी से नहा लें। और उधर टिम्मी शान भी नहा गए हैं। आजा भाई, ऐसे क्या झाँक झाँक के देख रहा है, आजा, आना है तो। <laughs> मैं बाल सही कर ले। परसेंट के लिए परोठी बनाती हूँ। आज घर में है, गर्मा गर्म परोठी खाई जा सकती है ना टिंगा। ये पता नहीं कब मोटा होगा, कब होगा तू मोटा, ये बता, पता नहीं कब मोटा होगा। मैं हमेशा मेरा यही डायलॉग होता उसका, लेकिन भाई तू कब मोटा होगा, कब होगा तू मोटा, दिखने में हेल्थी सा बच्चा। और हो गए हैं सारे काम मॉर्निंग के। और कल मेहंदी लगा के ना, मेहंदी जो है वो अच्छी कंडीशनर का काम करती है, तो बस ये है कि काफ़ी रफ हो गए थे बाल, तो अब ना मेहंदी से थोड़े जो है अच्छे से लग रहे हैं थोड़े। अभी ऑयलिंग नहीं की है मैंने, क्योंकि कल मुझे टाइम ही नहीं मिल पाया ऑयलिंग का, तो वैसे कर दे कर देनी चाहिए थी कल ही, क्योंकि जैसे मेहंदी लगाओ ना उसके उसी दिन ऑयलिंग कर दो, फिर नेक्स्ट डे जो है बाल धो दो। तो आज मैंने बाल भी नहीं धोए, फिर सैटरडे भी था और ऐसे ही फिर बाल नहीं धो पाई, तो मैंने कहा चलो कल संडे धोऊंगी, तो अब बाद में ऑयलिंग करूँगी। तो अपना ध्यान भी रखना चाहिए है ना, घर का ध्यान तो हम रखते ही रखते हैं, तो घर के साथ साथ हमें अपना ध्यान भी, अपने ऊपर भी, अपनी केयर भी करनी चाहिए। अब पी लूँ एक गिलास पानी। मैंने ना अपना ना पानी का ऐसा शेड्यूल बना रखा है कि जब मैं घर के सारे काम कंप्लीट कर लेती हूँ तो एक गिलास ज़रूर मैं पानी पीती हूँ। कई बार दो भी पी लेती हूँ, ज़रूरी नहीं है एक ही पीऊँ, बट मैंने सोच रखा है कि पूरे दिन में मुझे दस से बारह गिलास तो पीने ही पीने। तो अब बना रही हूँ चाय यहाँ पे। तो चाय वैसे एक बार की मैं पी चुकी हूँ, शाम के टाइम जो मैं पीती हूँ रेगुलर में, मुझे ज़रूर चाहिए होती है और मैं बनाती हूँ, क्योंकि टाइट थकान जो होती है वो थकान भी मिट जाती है और पता नहीं अब एक हैबिचुअल सी हो चुकी हूँ। अब बना रही थी शाम रात की चाय।
रात में मतलब बच्चों के पापा जी आ गए हैं तो उनकी डिमांड थी कि भाई आज चाय बना दो, तो मैंने कहा चलो, थोड़ा ऐसा होता है ना कि जब नेक्स्ट डे छुट्टी होती है ना तो इतनी ज़्यादा ना उस दिन पे वो नहीं रहती है काम, मतलब उसकी ना कि जल्दी से डिनर करना है, फटाफट डिनर करने के, तो थोड़ा सा डिनर लेट भी हो जाएगा तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा कभी कभी छूट दे देनी चाहिए अपने आप को भी, है ना, ज़्यादा अपने ऊपर भी बोझ नहीं डालना चाहिए। तो मेरी खुद की भी इच्छा कर रही थी कि वो नहीं चलो थोड़ी बहुत चाय पी ली जाए इनके साथ बैठ के, और बस वही चाय बना रही हूँ। और अपने को क्या चाहिए, अपने को तो चाय पीने का बहाना चाहिए होता है ना बस। <laughs> अभी जा रही है चाय। <laughs> अरे देखो टीम निशान को। और इधर देखो जो मॉर्निंग में कपड़े धोए थे ना, मतलब कपड़े जो ले आई थी छत से, वो अभी तक मैंने तह नहीं लगाई है, तो अभी लगाऊंगी बाद में। कुल्हड़ की चाय पियो आप मस्त।
ये देखो भाई, बताओ मम्मी को डंपर से दो व्हील निकाले।
हम्म
अरे इसने ना डंपर तोड़ दिया और अब इससे जुड़ नहीं रहा है डंपर, तो
ऑफ रोडर
हम्म
इसने क्या किया, व्हील निकाल के इसमें लगा दिए।
अच्छे लगते ना कुल्हड़ में पीने में,
चलता फिरता घर बना सकते चलता हूँ।
आप ही के लाए हुए।
मैंने बोले थे
एसी ना अच्छी हवा नहीं दे रहा था सच में, वही बड़ी मिट्टी है भाई उसमें।
हाँ भाई जालियां तो बंद पड़ी, इसकी जाली खोल।
अरे ये काम कर रहे हैं बच्चों के पापा जी,
यो
ये देखो,
खुद ही कर ले
मैं मैं
ये देखो जाली का देखो।
भाई, बताओ तभी बोले क्या। ओए होए रुक जा, मैं दूंगी, मेरे को दे मेरे को दे मेरे को दे, दूसरी भी निकाल के दो, धोने का काम हम कर देंगे। उतार
कल कल सवेरे इसकी सर्विस होगी, हम खुद करेंगे।
भाई बिना जाली के
लाओ
ये देखो,
चला सकते हैं एसी?
दिखाना,
नहीं गंदा बहुत है।
बोलो, बिना जाली के एसी चला सकते हैं?
दिखा दिखा दिखा, किचन में धो देखो भाई, तो इसी ब्रश से देखो इसे। अब तो इससे चांद भी नजर आ जाएगा, वो तो रहा चांद ब्लू शर्ट में।
चांद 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 ठंड को ठीक कर रहा है, ठंडी हवा आती है इसमें।
चांद एसी को ठीक कर रहे हैं।
हाँ, चांद खुद नीचे आया वो ऊपर से, वहाँ उसने कहा नहीं मैं यूनिवर्स में नहीं, यहाँ पे आके एसी ठीक करूँ।
ये है हमारे उत्तराखंड की पहाड़ी दाल, तो ये लाए थे हम लैंसडाउन से, बहुत टेस्टी होती है ये। इसमें ना सारी दालें हैं, बहुत सारी मिक्स उत्तराखंड की जो खड़ी दालें होती है ना, ये सारी। इसमें राजमा है, मुझे कुछ कुछ दालों के नाम तो नहीं पता है, जैसे लोबिया है, भट्ट भी हैं, भट्ट मिलते हैं ना हमारे उत्तराखंड में ही हैं, और ये उत्तराखंड की राजमा। बस मैंने कहा चलो कल संडे है तो कल इससे बनाऊंगी, पर इसको ना पहले ना साफ़ करना पड़ता है, क्योंकि इनमें क्या होता है कंकर वंकर भी हो सकते हैं ना, वैसे होते तो नहीं है, दालें बिल्कुल साफ़ होती हैं, बट फिर भी अपनी तसल्ली के लिए मैंने कहा चलो इसको चेक कर लूँ अच्छे से। तो उत्तराखंड की तो वैसे हर चीज़ ही बहुत अच्छी होती है, बहुत टेस्ट होता है इन दालों में। और ये यहाँ तो मिलती नहीं है भाई, इसको भिगा दूँ पहले, इसे अच्छे से धो दूँगी तीन चार पानी से, फिर इसको भिगा दूँगी रात, क्योंकि ये मुझे बनानी है कल। तो बस फिर प्रोसीजर वही होता है जैसे हम लोग राजमा बनाते हैं वैसे ही बॉयल करके इसको भी बनाया जाता है।
कोई स्पेशल रेसिपी तो नहीं है इसकी। अच्छे से चार पांच पानी से इसको मैंने धो दिया और अब बिल्कुल पानी जो है वो बिल्कुल साफ़ है। इसका मतलब ये अच्छे से धुल चुकी है। पानी होता ही ऐसा एकदम साफ सुथरा है ना, हर चीज़ को अच्छे से धो देता है। तो बस यहाँ पे मैंने भिगो दी है दाल और इसको बनाना है कल। तो ये रात भर में भीग जाएगी और सुबह इसके बॉईल करूँगी और फिर जैसे अपना राजमा बनाते हैं ना जैसे, बस उसी तरीके से। तो चलिए ब्लॉग को भी एंड करती हूँ। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं कल के ब्लॉग में। Till then good bye, take care and good night.